पनीर की सब्जी खाने का बहुत मानोरा और बहुत इजी तरीकी से कुछ सब्जी ऐसी बन जाए कि जादा मैनत भी न लगे आज आपके लिए बहुत ही घर का जो समान होता है उसमें इसली बन जाते है तो इतना उसको कुछ मसालो की ज़रूरत नहीं है wellcome to aromatic spices आज की जो रिसिपी है वो instant पनीर की रेसिपी है यहां पे मैंने तेल लिया है और मैंने प्यास और शिम्मला मिल को मिर्छ को हलका सा मैने फ्राइ कर लिए जादा मैने इसको फ्राइ नहीं करना हूं और फिर उसको मैंने निकाल दे किसी बाउल में यहां पे तेल लिया ह त्विया नमक नमक नमक, मिर्च देगे मर्च दालए और यहाँ पर हल्दी डाली है असा हम जो नौरमल मसाले घर्मे मिलते हैं इससे ही सब्जी पनाएगे, बहुत ही टेस्टी बहुत ही जल्दी बनती है तो बस जैसे ही ये तैल चुरू कर देगा तैल चुरू कर देगा तो यहां पर हम लोग आदा कप दूट डालेगे और यहां पर मैंने घर की मलाई भी डाली एक चमच अब यहां पर बजार की क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं अगर घर में मलाई ही, यहां पांच से दस मिन पकाना है। पांच से दस मिन के बाद आपके जो ग्रेवी है वो थोड़ी थिक होनी शुरू हो जाएगा एक बट्टरी सा टेक्स्चर आजाएगा आपके सब्जी में तब यहां पर हमने जो प्याज शिम्ला में डाइस करके हलके से फ्राइ किये थे उसको हमने यहां पर डालना है और हमन बी जे वो निकाल के यूज कर ले अपनी ग्रेवी एस टेमाटर प्यूरे में और फिर इसको तमाटर को डालना है प्यास और शिम्ला मिर्च के साथ और ग्रेवी विज़स को पांच से तस मिन तक पकाना है फिर हम नहीं पर तस तुरी मेथी टाली है थोड़ी सी कस्थूरी मेथी डाल दो इसमें अच्छा फ्लेवर आजाए कस्थूरी मेथी से और यहां पर मैंने एक चमच गरम मसाला डाला है और बस हमारी जो सब्जी है वह मतलब मोस इसका देखना है यह डेडी है और अग्दम ठिक हो चुकी है इसका तेल साइडों से चूट गया है जो हमने य बनानी है सब्जी तो आप फिर पनीर को हलका सा फ्राइ भी गर सकते हैं पर इवे इंस्टन सब्जी फटा फट बने वाली सब्जी तो मैंने यह पर पनीर को कुछ फ्राइणी किया सिंपल पनीर काटके मैंने डाइस करके डाला है इसमें इसको भी अपने 5-10 मिल तर पकाने आपके निया पनीर के साथ गांइश करी गर्मेश करीं जब भी बनाने हैं और सब्जी को हम नहें पर खाडा मसाला कुछ नहीं के सिंपल बनाइए नमक मिर्षाल थ निया के साथ सब्जी परनाई हैं यह बहुत ही इंस्टन वाली सब्जी है टमार्टर प्यास तो यह एसी स जबान जाना नी पड़ेगा बजार से, सिर्फ पनीर आपके सब के पास होता है घर में, तो बस आपकी सब्जी फटक बन के तयार है, तो इसको ज़रूर ट्राइ करिए, बताइए आपको यह रेजिवी कैसे लिए, थैंक यू